मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से ख़ड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ इसे ही रक्त में कीचड बहुत हो गया माने कॉलेस्टरॉल बहुत बढ़ गया तो वो जो इंसुलिन जाना चाहता है वो नहीं जा सकता इसी स्पीड से जाना चाहिए नहीं जा सकता, स्लो हो जाता है, कम जाता है या कभी-कभी ऐसा हो जाए कि रग्त बिलकुल गाड़ा हो गया इकतम ठिक हो गया तो वो insulin बैठ जाता है वही का है और glucose को लिए रहता है अपने साथ glucose उसके उपर बैठता है insulin वही बैठ जाता है तो वो बैठा हुआ insulin है जो रग्त में कोई connection नहीं है cholesterol के साथ connection है हमेशा याद रची इस बात डॉक्टर भी जानता लेकिन बताता नहीं होई है क्यों नहीं बताता क्योंकि cholesterol को कम ज़्यादा करना तो हमारे हाथ में है मैंने बता दिया इतनी सरल क्रिया थोड़ी देर पहले आप कम कर सकते हैं ज्यादा कर सकते हैं डॉक्टर आपको ऐसे करेगा हो यह तो ठीक नहीं होगा जिन्दगी भर insulin का injection लेना जिन्दगी भर यह tablet खाना अब जिन्दगी भरी खाना है तो तुम किस बीमारी के लिए हो जिन्दगी भर चाना खाना पड़ता है जिन्दगी भर तो दारी खाई जाती है और सब्ची का कर देटा तो बाहर से जो artificial insulin है ये थोड़ा काम कर देता है क्योंकि ये नया नया है ठका हुआ नहीं है ये जाके थोड़ा सा खटखट कर देता है ग्लुकोस को पहुचा देता है लेकिन फिर उतनी देर के बाद वो कतम हो जाता है साइकल नहीं बना पाता है साइकल तो वही insulin बनाएगा जो आपकी पैंक्रियास से निकलता है तो आपको क्या करना है diabetes के patient को भी सारी ताकत इस बात पे लगानी है कि उनका रख्त का cholesterol घटे और जैसे जैसे cholesterol घटेगा खून पतला होने लगेगा ये insulin ही glucose लेके जाने लगेगा अंदर जो नहीं जा रहा है simple सी बात है तो diabetes के patient को भी वही करना है जो herd के patient को करना है तो हर्ड और diabetes एक ही सिक्के के दो हिस्से है इसमें भी खून को पतला करना पड़ेगा cholesterol कम करना पड़ेगा अच्छा cholesterol बढ़ाना पड़ेगा बुला cholesterol कम करना पड़ेगा तो वह सब काम करिए जो आप हर्ड के लिए करते हैं माने हर्ड patient और diabetic patient का एक ही prescription है मैंती दाना खाईए आमला खाईए अर्जुन चाल लीजे और यह आपको बता है जितने prescription थोड़ी देर पहले मैंने काई घी बदल दीजे नमक बदल दीजे तेल बदल दीजे यह सब diabetes के लिए भी लागू होगे जो हर्ड के लिए लागू होगा बस एक ही छीज लागू नहीं होगी एकोनाइट वो एकोनाइट शिर्f हर्ड के लिए है GUTIZ के लिए लागू नहीं होगी ठीक है? एक दो एक्स्ट्रा चीज बता देता हूँ जो हर्ड में काम नहीं आएगी लेकिन डाइविटीज में ही काम आएगी अब तक जो कॉमन थी वो मैं बता चुका हूँ अब एक्स्ट्रा चीज जो आपको लेनी पड़ेगी डाइविटीज पेशेंट को आपके रसोई घर में शायद वो ना मिले लेकिन बाजार में आसानी से उपलरता है जामुन एक फल आता है बोटरिनिकल नेम है उसका जमबो ले esp हिंदी में हम सब कहते हैं जामुन उस जामुन की गुटलियां मिलती हैं बजार सूखी गुटलिया उनका पाउडर बनाना है और वो पाउडर रोज एक चम्मच खाना है गुन-गुनी पानी के साथ ये diabetes वाले को एक्स्ट्रा करना है जामुन की गुठली का पाउडर बजार में मिलता है खुद भी बना लो जामुन जब आती है तो खूब जामुन खालो गुठलिया सुखा लो सुखा के कूट के पाउडर बना लो तो डाइबिटिक पेशेंट को ये एक्स्ट्रा है ये हर्ट के लिए नहीं है डाइबिटिक सबेरे जो भी लेना है सबेरे एक चम्मच और एक चम्मच माने टी स्पून खाली पेट लेंगे तो बहुत अच्छा गुठलिया पानी के साथ लें चलेगा उसके साथ पी ले सकते जामुकी उटली का पाउडर सबेरे के पानी के साथ लिया जाते और ज़्यादा शुगर बढ़ी हुई है तो समझ लीजिए कॉलस्ट्रोल और ज़्यादा है तो इसको दो बार करेंगे सुबह और शाम शाम को हमेशा खाने के पहले ही लेना है इसको जब पेलेना है तो ये एक एक एक्स्ट्रा चीज है बाकी मेती दाना आप ले सकते हैं त्रिफला ले सकते हैं सब चीजें जो हर्ट के लिए ले रहे हैं वो तो ही ये एक्स्ट्रा है जामुन की गुट्ली का पाउडर ये जामुन की गुट्ली के पाउडर के साथ और भी कुछ है जो ले सकते हैं करेले के बीज का पाउडर करेला है उसके बीज निकालके सुखा लीजे और या तो करेला ही छोटा-छोटा पीस करके सुखा लीजे साल भर वो चलता है उसका पाउडर बनाके तो जामुन की उठली का पाउडर आदा चमच कर दीजे करेले का पाउडर आदा चमच कर दीजे यह mix कर लिए क राशा है क्या होता है निघा कम होती है क्रेले के पीश से तरहें पूंड़ से बिलकुल नहीं लिजे उसको भी आदा चमच ले लिजे तीनों मिलाकर डेड़ चमच हो गया जामुन की गुटली का करेले का और नीम के निमबॉली का तीनों का पाउडर मिक्स करके डायबिटीज के पेशेंट हर्ट वाले ये कभी ना ले ये सिर्फ डायबिटीज वालों के लिए और तीनो भी कि गुटली का रिज़र्ट मैंए है अ testimon की गुटली के साथ करेला भी और उसके साथ में का निमबॉली का हो enorm ब्रेस की तीन महीने लगातार फिर 15 दिन प्रेक फिर 15 महीने लगातार फिर 15 20 दिन प्रेक जब तो आपको लगे कि आप सब कुछ नौर्फाल हो गया है तो दीरे दीरे बंग करें गुटली निकाल लें तो ठीक है नहीं तो बिना निकाले ही पीछ से उसको कोई दिक्कत नहीं कर दाया है अब यह सब लेने के बार कोई डायमेटिक पेशेंट है मैंने आप से बोल दिया है कि भगवान का बनाया हुआ पुछ भी भण को बनाया हुआ है मैं आदमी का दिमाग पी जादा लगता ये आत्मी खतरनाक है सारी दुनिया में, ये अपना दिमाग जहां लगाता है, वही सारी गड़गर करते हैं, हाँ खालीजे, देशी खान खालीजे, मिश्री खालीजे, आप जो है मिश्री खा सकते हैं, मिश्री भी पत्थर से याती है, मिश्री खा सकते हैं, देशी खान खा सकते हैं गुड़ खा सकते हैं शहद भी ले सकते हैं लेगिन चीनी नहीं है शुगर में गाजर पाग बनाई है नो गुड़ में इस्टीविया ले सकते हैं गाजर पाग बनाने तो गुड़ में बनाई कोई दिक्कत नहीं हलुआ बनाते ना गुड़ में बनाई कोई दिक्कत बस इतना ही ध्यान रखना है शक्कर मने चीन ये शुगर गुड का पाउडर है तो वो तो वही है जो गुड है उसमें कोई अधर मेरा इतना ही कहना है कि आप ये सब मीठी चीजे जो बगवान की बनाई हुई है जरूर लीजे क्यों लीजे जान लीजे आदमी की बनाई उनमें ग्लूकोज है बगवान की बनाई हुई जो मीठी चीजे है वो सब फ्रक्ट्रोज है ये फ्रक्ट्रोज जो है ना इसीली डाइजेस्टेबल है डाइविटिक पेशेंट भी उसको हजम कर लेगा तुरण और ये ग्लूकोज है ये नहीं होता असानी से अच्छा है जैसे मैं खड़ा हूँ ये पोडियम का कुछ और ये पोडियम के कática गुड़ण लाइंगे डार्क तो डार्क गूर जितना होगा उतने होगे उसमें केमिकल उसकती ही कंहोंगे और उसका होगे और बिट जितना लाइट कलर का होगा हुगा नैण ही घुमर ंजवान रंध गुड़ बनाने के लिए आप जानते हैं कई किसान हैं जो दूद से उसको साफ करते हैं तो वो गुड़ तो ऐसा हो जाता है डार्क और जो गुड़ को निर्मा वाशिंग पाउडर से साफ किया जाता वह एक तम वाइट होता है एक दम यलो तो आप जबी भी गुड़ खरीद पिर जाए तो दुकान वाले को कहें मुझे डार्क कलर का ही दो वो कहेंगा बाबुजी अच्छा नहीं है देखने में तो उसने बहुत देखने में खराब है लेकिन खाने में वो ही अच्छा तो आप गुड़ वो खा सकते हैं diabetes के patient के लिए फिर से repeat कर रहा हूं कि जो कुछ आप hurt के लिए करते हैं वो सब करना है extra जो मैंने बोल दिया जामुन की गुटली का powder है या आपके पास नीब की निम्बॉली का powder है या करेले का powder है ये extra है ये एक चीज है और जामुन की गुटली का powder जैसा ही homeopathy में एक medicine भी आता है वो जामुन की गुटली से ही बनता है आप उसका भी चाहें तो नाम लिख लीजे सीजियम जंबॉले सीजियम जंबॉले यह homeopathy S Y Z Y I E U M S Y Z Y I E U M सीजियम जंबॉले J A M B O L I N सीजियम जंबॉले S Y Z Y I E U M उदर में कुछ और लिखने वाला S Y Z Y I E U M सीजियम जंबॉले जंबॉले यह एक दवा है इसके आगे लिख लेना mother tincture सीजियम जंबॉले बदर तिंचर यह दवा को पानी में मिलाके पीना जो डाइमिटिक हैं उनके पंद्रे से बीस ड्रॉप चौथाई कप गुनगुना पानी अगर आपको जामुन की गुटली का पाउडर नहीं मिलता है तब यह दवा यूज कर सकते हैं मिल रहा है तो यह दवा मतला यह क्योंकि यह दवा उसी से बनी हुई चौथाई कप गुनगुना पानी मिला दीजे और सबेरे दुपहर शाम खाने के पहले या ब्रेकफास्ट के पहले डिनर लंच के आदा गंटे पहले इसको पीना तो यह डाइमिटिस के लिए करना और डाइमिटिस के लिए एक दो छुटी छुटी बात हैं और जब ध्यान करती आजब को कि बैबिटिस के हर पेशंट को ब्रेकफास्ट छोड़ना पड़ेगा हो डाइबिटी के हर पेशंट को पुट छोड़ना पड़ेगा ब्रेक्फास्ट कि समय पर लंच करना पड़ेगा है अ universal को यह अधिया अच्छ ब्रिंस करूब सभीह आप अगर 8 बजव कि लंच करें और शाम को चार से पांच बज़े के आसपास डिनर करें कि अधार नौ बज़े लंच चार से पांच के बीच में डिनर यह कंपल सरी है पांच का ज्यादा से ज्यादा छे हो सकता छे के आगे नहीं हाँ सुर्यास्त होने के पहले और सुर्यास्त होने के एक घंटे के बाद आपका लंच हो जाना बीच में भूख लगेगी तो उसमें आपको कुछ ऐसी चीज़े खानी हैं जैसे फलादी में लीजे मुफली का दाना खा लीजे चना खा लीजे क्या एक आपक प्र लोगे रिजें वाली चीजें तो हैं वह जिनको बहुत चुका हूं रिफाइंड और डबल रिफाइंड और तो मुफलि खाये चना खाएं तिल खा लीजे तिल है, मुंफली है, चना, तिल की बनी हुई कोई चीज खा लीजे चने की बनी हुई चीजे खा लीजे, मुंफली की चीजे खा लीजे उसके साथ 2-4 कोई फल लेने हैं तो फल ले लीजे जूस लेने से अच्छा है फल खा लीजे उसके साथ तो दुपहर को इस तरह से आपकी व्यवस्था करिए, सबेरे नौ बजे तक लच भरपेट करिए, शाम को चार-पांच बजे भरपेट डिनर करिए, जो भी डायमिटिक है उनके लिए, ये तो कंपल सरी है, बिना इसके आप कोई भी अचीब्मेंट नहीं कर सकते डायमिटिक च्टे क्या ये तक लायमिटis कोणीय है, झाल ये डिए